नाइट मैचेज दिल्चस्प होते हैं एक बढ़िया मैच देखने को मिल सकता है आज आज पिछ काफी ड्राइ लग रही है स्पिनर्ज आज एक बड़ी भूमी का निभा सकते है सबका स्वागत है इस खूप सूरत मैदान में टॉस के लिए यहाँ पर मौझूद है दोनों टीम के कप्तान और मैच रेफरी यह हैं दोनों टीम्स के खिलाडी जो आज मैदान में उतरेंगे एक दूसरे के साथ पिड़ेंगे नई गेंद के साथ दोनों अमपायस पिछ की और बढ़ते हुए फील्डिंग टीम आज पूरे जोश में दिख रही है दो सलामी बल्लेबाज पिछ की और बढ़ते हुए टेज गेंदबाज को लाया गया है तैयार है बल्लेबाज इनिंग्स की पहली गेंद खेलने के लिए क्या शुरुआत दिलाई है गेंदबाज ने अपनी टीम को पहली गेंद पे चलता किया बल्लेबाज को बहतर पारी की अपेक्षा थी आज पर निराशा लगी हाथ पारी की शुरुआत में संभल कर खेलना चाहेंगे बल्लेबाज गैप में खेला और एक रंचुरा लिया सकारात्मक फील्ड सजाई है कप्तान ने अच्छी कप्तानी कोशिश अच्छी थी गैप में खेलने की मगर फील्डर वहां थे मौजूद बल्लेबाज के लिए कोई भी आसान रन अवेलिबल नहीं है मज़ा आता है ऐसी फील्डिंग देखकर मुश्किल गैंद थी बल्लेबाज समझी नहीं पाए इस गैंद को प्तान ने बड़िया फील्ड लगाई है और गैंद बाज भी फील्ड के अनुसार ही गैंद बाजी कर रहे हैं एक रन लेने में सफल हुए दोनों खिलाडी वाइड थ्रो है ये खिलाडी के द्वारा देखना दिल्चस्प होगा कि अगली गैंद कहां डालेंगे गैंद बाज ये हवाई फायर अल्विदा टाटा बाए बाए मिलते हैं बाउंडरी के पार छेरान बहे दो बीन शॉट लेंद को जल्दी से पड़ा और खूबसूरत चौका जड़ा काफी अच्छी लेमे लग रहे हैं बल्ले बाज आज काणक शॉट छे रंड और इस गेंग की गुमशुदा तलाश केंदर में रिपोर्ट लिखवाई है अब नहीं मिलेगी किसी को स्टेडियम दर्शकों से खचा-खच भरा दिखाई दे रहा है और ये बल्ले का किनारा लगा पर बल्ले बाज बचे ये थ्रू विकेट से बहुत दूर थी अच्छे अंदाज में पिक किया शॉट को और गेंद को पहुचा दिया स्टैंड में स्टैंड एंड बिल लिवर गैप में खेला और एक रंचुरा लिया काफी महनद मशक्कत करनी पड़ी है इस थ्रो को कलेक्ट करने में पूरी तरह से चूक गए बल्ले बास आउटस्टैंडिंग गेंद बास गेंद बास अच्छी लाइन लेंद पे गेंद डाल रहे हैं क्या ये विकेड लेने में सफल होंगे चलो देखते हैं मुश्किल गेंद थी बल्ले बास समझी नहीं पाए इस गेंद को बल्ले बास जरूर पिछली गेंद भुला कर अगली गेंद पर ध्यान लगाना चाहेंगे वह वह बड़ी आच्छे रहे हैं मज़ा आता है इनको इस अंदाज में बल्ले बास ही करते हुए देखने में ला जवाब स्ट्रोक है ये रन्स तो यहां भी मिलेंगे एक दो नहीं पूरे चार मिलेंगे किफायती गेंद बाजी करनी है तो गेंद की लेंद को ज़्यादा प्रेडिक्टेबल नहीं रख सकते बहुत ही बढ़िया शॉट गैप में गई ये गेंद और मिलेगा चौका इनको आज रोक पाना मुश्किली नहीं ना मुम्किन दिखाई दे रहा है ये हवाई फायर अलविदा टाटा बाई बाई मिलते हैं बाउंडरी के पार चेरान ये हवाई फायर अलविदा टाटा बाई बाई मिलते हैं बाउंडरी के पार चेरान अच्छी साज़ेदारी दोनोंने रिस्पॉंसिबिलिटी को साजा किया स्पिन गिंदबाज को अटैक में लाए हैं कप्तान पावर प्लेगी हो चुकी है समापती यानि अब दो से अधिक फील्डर्स तीस गस के घेरे के बाहर रह सकते हैं गैप में खेला और एक रंचुरा लिया खूबसूरत थ्रो पिल्कुल स्टंप्स के उपर स्पिन गेंदबाजी के विरुथ तो बहुत ही अच्छी बल्लेबाजी करते हैं ये हवा में दे मारा है बढ़िया कैच चल्दबाजी की और अपने विकेट से हाथ दो बैठे हैं बल्लेबाज पैविलियन की और लोटना पड़ेगा ना खुश मायूस नाराज निराश बल्लेबाज गेंदबाज बहुत ही चदुराई से गेंद डाल रहे हैं अपने अनुभव का पूरा इस्तमाल करते हुए एक रन लेने में सफल हुए दोनों खिलारी काफी मेहनद मशक्कत करनी पड़ी है इस थ्रोगों कलेट करने में पूरी तरह से चूप गए बल्लेबाज आउटस्टैंडिंग गेंदबाज गेंदबाज अच्छी लाइन लेंद पे गेंद डाल रहे हैं क्या ये विकेड लेने में सफल होंगे चलो देखते हैं जल्दी से कंप्लीट किया एक रन वाइड थ्रो है ये खिलाडी के द्वारा ओ शांदार गेंद तेज गेंदबाज को बहतर खेलते हैं ये बल्लेबाज और ये मैक्सिमम केंद जाएगी बाउंडरी के पार चक्के के लिए बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों ही द्रिष्टी कोनों से पिच अभी तक काफी बैलेंस लग रही है गैप में खेला और एक रंचुरा लिया और सटीक थ्रो की अपेक्षा थी यहाँ पर स्टेडियम दर्शकों से खचा खच भरा दिखाई दे रहा है मिलेंगे पूरे चार रंस हाथ मुश्वास और बढ़ेगा इस शॉट से आदा है आधे की जरूरत है अवेल कमपाइल्ड फिफ्टी गेंद बाज ओन रिमान चौके छक्के ओन डिमान गेंद को भेजा है हवाई यात्रा पर इस पारी को जरूर एक बड़े शातक में तबदील करना चाहेंगे कालक शॉट छे रंक और इस गेंग की गुमशुदा तलाश केंदर में रिपोर्ट लिखवाई है अब नहीं मिलेगी किसी को स्लिप्स लगाए हैं आक रामक कप्तानी खूब सूरज चान रंड चान लगाने वाले रंड अच्छे बैटिंग रिदम में दिख रहे हैं आज ये शांदार शॉट दिल खुश हो गया इस शॉट को देखकर गेंद को हवाई यात्रा पे भेजा है आउच्छ जबर्दस कैच्छ यकीनन इससे भैतर स्ट्रोक खेल सकते थे बल्ले बाज लेकिन इस बॉके पे गल्ती कर बैठें पैविलियन की और लौटना पड़ें आज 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 आ पड़ेगा नाखुश मायूज नाराज निराश बल्ले बाज अड़िया गेंद बाजी चतुराई से गेंद बाजी कर रहे हैं यहां गेंद बाज स्पिनार आए हैं गेंद बाजी के लिए कप्तान ने बड़िया फील्ड लगाई है और गेंद बाज भी फील्ड के अनुसार ही गेंद बाजी कर रहे हैं नाजवाब शॉट गेंड डाली इस लौट में बल्ले बाज ने उसको पार्किया पार्किंग लौट में छेरन एक चुनावती पूर्ण लक्षे देना है तो अब रनों की गती बढ़ानी होगी अच्छे अंदाज में पिक किया शॉट को और गेंद को पहुचा दिया स्टैंड में स्टैंड एंड डिलिवर वाह क्लीन बैट स्विंग देखने को मिला यहां बल्ले बाज का पूरे छेरन मिलेंगे आकरामक बल्ले बाजी शायद चेताव नहीं दे रहे हैं आज तो गेंद बाजों की खैर नहीं चालाख हैं बल्ले बाज जानते हैं कि उस तरह बांडरी छोटी है और इसका पूरा फायदा उठाया छेरन चतुराई के साथ जान बूच के ग्राउंड के सबसे छोटे हिस्से में खेला इसी दूसरे हिस्से में यकीनन छेरन नहीं मिलते थे इस शाट से चतुराई के साथ जान बूच के ग्राउंड के सबसे छोटे हिस्से में खेला इसी दूसरे हिस्से में यकीनन छेरन नहीं मिलते थे इस शाट से रफतार से मुलाकात होगी तेज गेंद बाज अटैक में दर्शकों ने मैदान पे जबर्दस माहोल बनाया है और खिलाडी भी आज अपना सर्वशेष्ट खेल दिखा रहे हैं दमदार शोट और ये चक्का चक्के छुडाने वाला चक्का यकीनन इनका पसंदीदा छोर है अब देखना दिल्चस्प होगा कि यहां से कितने असरदार साबित होंगे गेंदबाज लाचार बल्लेबाज के खाते में पूरे चार गेंदबाज को अपने लाइन ओ लेंट में थोड़ी और अनुशासन की जरूरत सुन्दर शॉट गैप में सीधा चार रंस के लिए जब यह आकरामग रुख अपनाते हैं रनों को रोग पाना बहुत मुश्किल लगता है गेंदबाज लाचार बल्लेबाज के खाते में पूरे चार अच्छी साजेदारी दोनोंने रिस्पॉंसिबिलिटी को साजा किया अच्छे बैटिंग रिदम में दिख रहे हैं आज ये गलश शॉट सेलेक्शन भागेशाली रहे कि बल्ले का किनारा नहीं लगा गेंदबाज अच्छी लाइन लेंद पे गेंद डाल रहे हैं क्या ये विकेड लेने में सफल होंगे चलो देखते हैं बड़िया टाइमिंग आत्म विश्वास जरूर बढ़ेगा इस शॉट से चार रंस बड़िया ले में लग रहे हैं यकीन एक बड़ी इपारी की मंच्छा लेकर आए हैं मैदान पर हवा में दे मारा गैप में खेला और एक रंचुरा लिया वाइड थ्रो है ये खेलाडी के द्वारा डेथ होवर्स के लिए विकेड बचाना काफी महत्वपून होता है वाँ वाँ बड़ी अच्छे राएं मज़ा आता है इनको इस अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए देखने में शायद अब गियर बदलना चाहेंगे बल्लेबाज रनों की गती नियंत्रण में रखना चाहेंगे हवा में दे मारा है गैप में खेला और एक रंचुरा लिया डेथ होवर्स के लिए विकेड बचाना काफी महत्वपून होता है खूब सूरज शॉट चार रंस के लिए काफी अच्छी लेमे लग रहे हैं बल्लेबाज आज बल्लेबाज बिल्कुल कमफरडेबल नहीं दिखे इस गेंद पर बड़ी आगेंद बाजी यकीनन बल्लेबाज को मुश्किल समय दे रहे हैं ये गेंद बाज कमाल की टाइमिंग और मिलेंगे पूरे चार रंस रफ्तार से मुलाकात होगी तेज गेंद बाज अटैक में काफी अनुशासन के साथ हुई है अब तक गेंद बाजी परिडाम स्वरूप मैच पर अच्छी पकड़ बनाने में सफल रहे हैं इस गेंद को भेजा है हवाई यात्रा पर और दर्शकों के बीच किया है डिपॉजिट गजब का छक्का डेथ हुवर्स के लिए विकेट्स बचाना काफी महत्वपूर होता है बन्ले से गेंद का जबरदस संपर्क और इसे छे में किया दबदीव सो रन पूरे अब विश्वस्निय अपारी खेल रहे हैं बल्ले बास कमाल का प्रदर्शन इस बल्ले बास ने मानो ये स्पष्ट कर दिया है कि आज ये रुपने वाले नहीं हैं मिलेंगे पूरे चार रन्स आदम विश्वास और बढ़ेगा इस शॉट से दोनों खिलारियों के बीज माहुल गरम होता हुआ गेंदबाज ओन रिमान चौके छक्के ओन डिमान हवा में दे मारा है शानदार कैच मिल गई सफलता शॉट सेलेक्शन में चूप कर बैठे बल्ले बास मायूस होंगे बल्ले बास क्योंकि उनकी पारी में लग चुका है पून विराम अच्छी विकेट मिली है पिछली गेन पर क्या एक और सफलता दिला पाएंगे अपनी टीम को एरियल रूट चुना है इस बार बड़िया थ्रो स्टम्स के बेहद करीब पारी की आखरी गेम देखते हैं क्या होता है इस पर गाप में खेला और एक रंचुरा लिया और यहां पे पहली पारी समाप थुई शुरुवाती विकेट्स बहुत ज़रूरी होंगे फिल्डिंग टीम के लिए फिल्डिंग टीम आज पूरे जोश में दिख रही है दोनों सलामी बल्लेबाज मैदान में उतरते हुए तेज गेंदबास को लाया गया है तेज पहले बल्लेबाजि लिंग Cars के लिए गैप में खेला और एक रंचुरा लिया देखना दिल्चस्प होगा कि अगली गेंद कहां डालेंगे गेंदबास हलकी सी थी खाता और नहीं खुला खाता बड़ी सफलता पूरी टीम उत्साइथ होगी इस विकेट के बाद पैविलियन की और लोटना पड़ेगा नाखुश मायूज नाराज निराश बल्लेबास बहुत अनुशासन से गेंद करने के लिए जाने जाते हैं ये गेंदबास एक रन लेने में सफल हुए दोनों के लारी बड़ी आर रनिंग बिट्वीन दविकेट्स जल्दी से कंप्लीट किया एक रन कोशिश अच्छी थी गैप में खेलने की मगर फील्डर वहां थे मौजूद गैप में केला है दो रन्स मिल सकते हैं अच्छा तालमेल दिखने को मिल रहा है दोनों बल्ले बाजों के बीच शानदार रनिंग बिट्वीन दविकेट्स शॉट अच्छा खेला पर गैप भूनने में असफल रहे बल्ले बाज बड़ी आर रनिंग बिट्वीन दविकेट्स और ये हवाई फायर और दर्श को गो किया है फील्डर्स में तबदी खूब सूरत चार रन चार चान लगाने वाले रन काफी अच्छी लेमें लग रहे हैं बल्ले बाज आज गैप में खेला और एक रंचुरा लिया कोशिश अच्छी थी गैप में खेलने की मगर फील्डर्स वहां थे मौजूद क्या कैच पकड़ा है अद्भुत और इजी के साथ बल्ले बाज की पारी का अंध मायूस होंगे बल्ले बाज क्योंकि उनकी पारी में लग चुका है पून विराम पारी की शुरुवात में संभल कर खेलना चाहेंगे बल्ले बाज फील्डर का बहुत अच्छा बैकप अपनी टीम के अतरिक्त रंस बचाएंगे इस पिछ पर एक धीमी गती की गेन जरूर आजमानी चाहिए एक रं लेने में सफल हुए दोनों खिलाडी यकीनन इनका पसंदीदा छोर है अब देखना दिल्चस्प होगा कि यहां से कितने असरदार साबित होंगे जल्दी से कंप्लीट किया एक रं बड़ी आर रनिंग बिट्वीन दविकेट्स अब सिंगल्स और डबल्स लेने में आसानी होगी क्योंकि फील्ड अब खुल गई है गैप में खेला और एक रंचुरा लिया तेज भागे और एक रंपने खाते में जोड लिया अच्छा त्रो फील्डर का तेज और बिलकुल ठिकाने पर अच्छा खेला दो रन आसानी से मिल सकते हैं बढ़िया भैक अप वहाँ फील्डर मौजूद नहीं होते तो विपक्षी टीम को अत्रिक्स रंज मिल सकते थे स्टम्स के बहुत करीब है ये थो बढ़िया फील्डिंग स्पिनर आये हैं गेंदबाजी के लिए गैप में खेला है दो रंज मिल सकते हैं बढ़िया फ्रो स्टम्स के बेहद करीब गैप में खेला और एक रंचुरा लिया तेज भागे और एक रंच अपने खाते में जोड लिया खूब जूरत थ्रो पिल्कुल स्टम्स के ऊपर देखना दिल्चस्प होगा कि अगली गेंद कहां डालेंगे गेंदबाज गैप में खेला और एक रंचुरा लिया बढ़िया गेम अवेरनेस बैक अप के लिए गए और अपनी टीम के लिए चार बहुमूले रंस बचाए दो रन आसानी से मिल सकते हैं यहाँ बड़ी आर रनिंग बिट्वीन दविकेट्स गैप में खेला है दो रंस मिल सकते हैं खराब फील्डेंग कप्तान को अगर दबाव बनाना है तो अपने फील्डर्स को और चुस रखना पड़ेगा फील्ड पर इस तरकी फील्डिंग से बैटिंग टीम पे दबाव बनाने में असमर्थ ही रहेंगे कप्तान एक रन लेने में सफल हुए दोनों के लाड़ी स्पिन गेंद बाज को वापिस लाया गया है गैप में खेला और एक रंचुरा लिया शायद अब गियर बदलना चाहेंगे बल्लेबाज रनों की गती नियंतरण में रखना चाहेंगे तेजी से पहले रन के लिए दोड लगाई शायद दूसरा रन भी लेना चाहते हैं स्पिन गेंद बाजी के विरुथ तो बहुत ही अच्छी बल्ले बाजी करते हैं ये एक रन लेने में सफल हुए दोनों खिलाडी वाइड थ्रो है ये खिलाडी के द्वारा जल्दी से कंप्लीट किया एक रन खराब थ्रो और चार बहुमूले रन्स का तौफा दे दिया है बैटिंग टीम को खराब फील्ड है बड़ी आर रनिंग बिट्वीन दविकेट्स गेंद बाज लाचार बल्ले बाज के खाते में पूरे चार बल्ले बाज ले में विपक्षी भै में तेज भागे और एक रन अपने खाते में जोड लिया अच्छा त्रो फील्डर का तेज और बिल्कुल ठिकाने पर तेज गेंद बाज को आकरमन में लाया गया है कुछ प्टा ताग जो में द्वे करेंद वाज करेंगे आकरमन में अच्छा तक्यों वाग्जान पार्चारा तक शायद चेताव नहीं दे रहे हैं आज तो गेंद बाजों की खैर नहीं छे रंज मिलेंगे बाजवें खोली और दिखाया अपना जल्वा जबर्दस शॉट बल्ले बाजी और गेंद बाजी दोनों ही दृष्टी कोनों से पिच अभी तक काफी बैलेंस लग रही है गैप में खेला है दो रंज मिल सकते हैं ये थ्रो विकेट से बहुत दूर थी डेथ होवर्स के लिए विकेट बचाना काफी महत्वपून होता है गैप में खेला और एक रंचुरा लिया अच्छी साजेदारी एक रं लेने में सफल हुए दोनों खेलाडी खेलने की कोशिश लेकिन चूके बड़िया गेंद बाजी बल्ले बाज जरूर पिछली गेंद भुलाकर अगली गेंद पर ध्यान लगाना चाहेंगे आकरामक बल्ले बाजी शायद चेतावनी दे रहे हैं आज तो गेंद बाजों की खैर नहीं जल्दी से कंप्लीट किया एक रं स्पिन गेंद बाज को आकरमन में वापस लाया गया है खेल दिया है गैप में दूसरे रं की कोशिश जरूर करेंगे पारी की आखरी गेंद देखते हैं क्या होता है इस पर दमदार शॉट और ये चक्का चक्के छुडाने वाला चक्का शानदार जीत बहुत बड़ी आंदाज से पहले एक सम्मान जनक लक्ष दिया और फिर उसको सक्सेस्फुली डिफेंड किया इस कप की पूरी हगदार है ये टीम, बहुत ही शांदा प्रदर्शन दिखाया इस टीम ने, बोलिंग, बैटिंग, फील्डिंग, हर जगा इनकी महनत रंग लाई है